गुड मॉर्निंग बच्चों, कैसे हैं आप? बच्चों, अपन पढ़ रहे हैं चैप्टर नाइन उपसहसंयोजी यौगिक, और इसमें पढ़ रहे थे हम इनकी समावयवता। संरचनात्मक समावयवता समाप्त हो चुकी थी। अब आज हम शुरू करेंगे त्रिविम समावयवता। त्रिविम समावयवता मैंने स्टार्टिंग में बताया था आपको, और ऑर्गेनिक में भी पढ़ चुके हैं। दो तरह की होती है, ज्यामितीय समावयवता और प्रकाशिक समावयवता। ठीक है, इस वीडियो में हम ज्यामितीय समावयवता देखेंगे और इस वीडियो के लास्ट तक जब आप इस वीडियो को कंप्लीट करोगे तो आपको एक कॉन्फिडेंस आएगा कि ज्यामितीय समावयवता में तो कुछ है ही नहीं, वो वेरी सिंपल। देखो, ज्यामितीय समावयवता, ज्यामितीय समावयवता की क्या पहचान है कि इसमें जो समान लिगेंड है उनकी आपेक्षिक स्थिति बदलती है। ज्यामितीय समावयवता, त्रिविम समावयवता में आपको पहले भी बताया है मैंने कि यहाँ जो परमाणु जिस समूह से जुड़ा हुआ है वो वहीं बंधा रहेगा, केवल उनकी आपेक्षिक स्थिति बदल जाती है। ठीक है, उनके बीच का बंध कोण नहीं बदलता। ठीक है ना। तो यहाँ देखें हम संकुलों में भी जो लिगेंड होते हैं समान प्रकार के, याद रखना ज्यामितीय समावयवता हमेशा समान प्रकार के लिगेंडों के अनुसार ही देखी जाती है। ओके, तो यहाँ लिगेंड जो समान है उनकी आपेक्षिक स्थिति अगर बदल जाए तो ही ज्यामितीय समावयवी बनते हैं। ठीक है ना। ऑर्गेनिक में भी हमने पढ़ा था ज्यामितीय समावयवी कितने प्रकार के होते हैं, सिस और ट्रांस, बिल्कुल ठीक, यानी कि समपक्ष और विपक्ष। ठीक है, ऑर्गेनिक में हम ये पढ़ते हैं कि जो समावे जो प्रतिस्थापी होते हैं वो समान प्रतिस्थापी अगर पाई तंत्र के समान होते हैं तो समपक्ष होते हैं और विपरीत दिशा में होते हैं तो विपक्ष होते हैं। यहाँ पर इस तरह का पाई सिस्टम तो होता नहीं है, यहाँ होते हैं लिगेंडों के बीच के बंध। तो अगर लिगेंडों के बीच के बंध आपस में 90 डिग्री हैं या 180 डिग्री हैं तो हम समपक्ष और विपक्ष की स्थिति क्लियर कर देते हैं। तो समपक्ष समावयवी क्या होंगी, जिनमें जो समान लिगेंड है वो निकटवर्ती अर्थात 90 डिग्री पर स्थित हों। जबकि विपक्ष का मतलब क्या होगा, जब समान लिगेंड परस्पर विपरीत स्थिति में यानी कि एक दूसरे से 180 डिग्री पर स्थित हों। ठीक है, क्लियर। दो चीजें देखनी है हमें कि समान लिगेंडों के बीच 90 डिग्री का कोण है या समान लिगेंडों के बीच 180 डिग्री का कोण है। ठीक है, सबसे पहले हम देखेंगे समन्वय संख्या, समन्वय संख्या चार वाले संकुलों में ज्यामिति समावयवता। सबसे पहले एक बात समझे बच्चों, जिनमें समन्वय संख्या, जिनकी समन्वय संख्या चार होती है उनकी ज्यामिति दो तरीके की हो सकती है। कौन कौन सी? एक तो होती है वर्ग समतलीय और दूसरी होती है जो हमने पढ़ी है चतुष्फलकीय। ये संकरण का अंतर होता है। चतुष्फलकीय आकृति के लिए कौन सा संकरण होता है, एस पी थ्री, और वर्ग समतलीय संकरण के लिए होता है डी एस पी टू या एस पी टू डी। ठीक है ना, दो तरह के संकुल होते हैं समन्वय संख्या चार वाले, एक तो चतुष्फलकीय, दूसरे वर्ग समतलीय। तो ज्यामिति समावयवता पाई जाती है केवल वर्ग समतलीय में, चतुष्फलकीय में नहीं पाई जाती। उसके बाद जब हम प्रकाशिक समावयवता पढ़ेंगे तो वो हम देखेंगे वो पाई जाती है केवल चतुष्फलकीय में, वर्ग समतलीय में नहीं पाई जाती। यानी दो प्रकार के जो संकुल हैं उनमें एक में ज्यामिति समावयवता है और एक में प्रकाशिक समावयवता है।
ठीक है ना। तो वर्ग समतली संकुलों में ही ज्यामितीय समावयवता पाई जाती है, चतुष्फलकीय संकुलों में नहीं पाई जाती, क्योंकि इनमें बंध कोण लगभग समान ही रहता है। ठीक है, अब हम इनके एग्जाम्पल्स को समझेंगे क्लिक करके, लेकिन छोटी सी बात, जब हम एग्जाम्पल्स को लिखेंगे तो केंद्रीय धातु परमाणु को हम हमेशा एम से दिखाएंगे, ठीक है ना, एम से। और जो एक दंतुक लिगेंड होंगे उनको किसी भी अंग्रेजी के वर्ड से, यानी कि ए बी सी डी ऐसे अल्फाबेट से दिखाते हैं। इनका मतलब ये कोई एक दंतुक लिगेंड है, ये कोई दूसरा एक दंतुक लिगेंड है, ये कोई तीसरा एक दंतुक लिगेंड है, ठीक है। और द्विदंतुक लिगेंड जो होते हैं उनको हम इस तरह से ब्रैकेट में ए ए या ए बी से दर्शाते हैं। ब्रैकेट में ए ए का मतलब ये है कि इस, ये जो द्विदंतुक लिगेंड है इसमें दो दाता परमाणु है, दोनों ही समान है। और ये जो द्विदंतुक लिगेंड है इसमें जो दो दाता परमाणु है दोनों अलग अलग हैं, ठीक है। जैसे ए ए के, ए के उदाहरण के रूप में अपन पढ़ सकते हैं ई एन, ये ए ए प्रकार का, यानी दोनों ही दाता परमाणु उसमें नाइट्रोजन होती है। ऑक्सिलेट, इसमें दोनों ही दाता परमाणु ऑक्सीजन होती हैं। ए बी का उदाहरण देखें हम तो ग्लाइसिनेट, इसमें एक एन होता है और एक ओ होता है, दो अलग अलग दाता परमाणु होते हैं, ठीक है, क्लियर। अब अपन डिस्कस करते हैं एग्जाम्पल्स को। See first example M A two B two प्रकार के संकुल। एम मीन्स कोई भी केंद्रीय धातु परमाणु, ए टू यानी दो एक दंतुक लिगेंड एक जैसे, बी टू मीन्स दूसरे दो एक दंतुक लिगेंड एक जैसे, यानी दो प्रकार के लिगेंड हैं और दोनों की संख्या दो दो है, ठीक है। कोई भी एग्जाम्पल ले सकते हैं आप जिनकी समन्वय संख्या चार हो, जैसे निकिल ले सकते हो आप एन आई प्लस टू है ना, पी टी प्लस टू ले सकते हो, सी यू प्लस टू ले सकते हो, सी ओ प्लस टू भी कभी कभी पर समन्वय संख्या चार भी प्रदर्शित करता है, ठीक है ना। इसमें हमने कोई भी दो लिगेंड जोड़ दिए, चाहे वो आवेशित हो चाहे निरावेशित हो, कैसे भी आप लिगेंड जोड़ दें उसके अकॉर्डिंग इनका आवेशों का सम करके इस पर लगा दें। तो यहाँ P T plus two oxygen state में है, ठीक है ना, तभी तो इसकी समन्वय संख्या चार है, और यह इस पर माइनस टू है दोनों क्लो, तो इसका उदास जो आवेश है वो हो गया जीरो, ठीक है ना। अब यहाँ देखो इसका नाम क्या होगा, डाई एमीन डाइक्लोरिडो प्लेटिनम सेकेंड, ठीक है ना। अब देखो इसकी ज्यामितीय समता देखते हैं, इसमें पीटी से वर्ग समतलीय आकृति है, ये पीटी से दो क्लोरीन इधर जुड़ रहे हैं और दो अमोनिया इधर जुड़ रहे हैं। अब देखो यहाँ दो समान लिगेंड क्लोरीन है, दो समान लिगेंड अमोनिया है, इन दोनों के बीच में बंध कोण कितने हैं, यहाँ भी नब्बे डिग्री है और ये दोनों क्लोरीन आपस में समान स्थिति पर हैं यानी नब्बे डिग्री पर हैं, यहाँ भी दोनों अमोनिया नब्बे डिग्री पर हैं, इसका मतलब ये कौन सा हो गया, समपक्ष यानी कि सिस प्रकार का, ठीक है ना। अब हमने इन दोनों की आपेक्षिक स्थिति बदल दी, इन दोनों की स्थिति बदलने से देखो क्या हुआ, दोनों Cl आपस में 180 डिग्री पर आ गए और दोनों अमोनिया भी आपस में 180 डिग्री पर आ गए, तो ये कौन सा बन गया, विपक्ष यानी कि ट्रांस, ठीक है ना, वन, ठीक है, क्लियर हो गया। यहाँ कोई भी एग्जाम्पल ले सकते हैं, जैसे हम और मान लीजिए मैं निकल का एग्जाम्पल लिखती हूँ, निकल के साथ में दो मैंने जल के अणु लगा दिए और दो सी एन लगा दिए, ठीक है ना, इस पर भी कोई आवेश नहीं रहेगा, ठीक है ना। Di aqua dicyano nickel second, यहाँ भी दो एच टू को हम एक साथ लगा दें इस तरह से, दोनों सी एन को इस तरह से लगा दें तो बन जाएगा सिस यानी कि समपक्ष, और इनको अपोजिट लगा देंगे तो बन जाएगा ट्रांस। क्लियर, समझ में आएगा। बस एक चीज याद रखनी है आपको कि इनके जो समान लिगेंड हैं उन समान लिगेंडों के बीच में कोण कितना बन रहा है। क्लियर, ठीक है। नेक्स्ट एग्जाम्पल है ए, ए टू बी सी प्रकार के संकुल, ठीक है ना। ए टू बी सी का मतलब क्या हुआ कि एम एक केंद्रीय धातु परमाणु है, उसके साथ दो लिगेंड तो समान हैं और दो लिगेंड अलग अलग प्रकार के हैं, यानी तीन प्रकार के लिगेंड हैं, ठीक है। जैसे पीटी का एग्जाम्पल ले दिया मैंने अभी, पीटी के साथ दो तो अमोनिया जुड़े हुए हैं, एक क्लोरीन है और एक पीआर है, तो समान लिगेंड कौन से हैं यहाँ पर, अमोनिया। तो अब हमें अमोनिया की आपेक्षिक स्थिति देखनी है कि दोनों अमोनिया आपस में नब्बे डिग्री पर हैं या एक सौ अस्सी डिग्री पर हैं। पहले हमने क्या किया, दोनों अमोनिया को एक साथ लगा दिया, दोनों क्लोरीन और ब्रोमीन को कहीं भी लगा दिया, तो ये बन गया सिस यानी कि समपक्ष, क्योंकि दोनों के बीच में यहाँ कोण कितना दिख रहा है हमें, नब्बे डिग्री का। अब हमने इन दोनों की आपेक्षिक स्थिति बदल दी, इन दोनों की आपेक्षिक स्थिति भी बदलते ही एन एस थ्री दोनों आपस में एक सौ अस्सी डिग्री पर हो गए, ठीक है ना। तो ये हो गया विपक्ष यानी कि ट्रांस। अब देखिए अगला example M A B two प्रकार के संकुल, एम केंद्रीय धातु परमाणु, ए बी ब्रैकेट में और टू यानी कि द्विदंतुक लिगेंड है इसमें दो, और ये वो द्विदंतुक लिगेंड है जिनके दोनों दाता परमाणु अलग अलग हैं, ठीक है ना। दोनों दाता परमाणु अलग अलग है। ऐसा लिगेंड कौन सा बताया था अभी मैंने आपको बताया था ना, यस ग्लाइसिनेट, ठीक है ना। तो हमने पीटी के साथ जोड़ दिया ग्लाइसिनेट को, ठीक है, डाई ग्लाइसिनेटो प्लेटिनम सेकंड, ओके। अब यहाँ देखो इनको प्रदर्शित कैसे करते हैं हम। ग्लाइसिनेट को शो किया जाता है इस तरीके से, एन और ओ इनके ऊपर इस तरह से लगा दिया जाता है, यानी कि आपस में जुड़े हुए हैं, एक ही परमाणु का समूह है जिसमें एक दाता परमाणु, एक यौगिक का समूह है इसमें एक दाता परमाणु एन है, दूसरा दाता परमाणु ओ है। तो देखो हमने कैसे दिखाया, जब पीटी के साथ हमने इन दोनों को जोड़ा है तो दोनों ग्लाइसिनेट समूहों के एन आपस में नब्बे डिग्री पर और ओ आपस में नब्बे डिग्री पर है, तो इसे हम कहते हैं समपक्ष। और जब हमने इनकी एन को आपस में विपरीत दिशा में कर दिया, यानी कि इसको उल्टा जोड़ दिया, जुड़ा तो इसी से ही है लेकिन उल्टा घुमा दिया, तो क्या हुआ घुमाने से कि यहाँ ओ आपस में नब्बे एक सौ अस्सी डिग्री पर हो गए और एन भी आपस में एक सौ अस्सी डिग्री पर हो गए, तो ये बन गया इसका विपक्ष, ठीक है ना। और ये वैसे तो ये स्ट्रक्चर इजीली आपको मेरे ख्याल से समझ में आ रही होगी, हमने इनको ऐसे जोड़ रखा है, इसका मतलब एक ही समूह के दो दाता परमाणु हैं। फिर भी एक ग्लाइसिनेट की स्ट्रक्चर को बनाकर अपन इसको समझते हैं। देखिए ये पीटी, ये ग्लाइसिनेट, ग्लाइसिनेट यही होता है ना, N H two C H two C O O minus, ये ऑक्सीजन माइनस आवेशित होती है, ठीक है, और ये नाइट्रोजन के पास यहाँ पर लोन पेयर्स होते हैं, ठीक है ना। तो दोनों दाता नाइट्रोजन दोनों समूहों की इस तरफ जुड़ी हुई हैं और दोनों एसीटेट आयनों के या कहें कार्बोक्सिलेट आयन के ऑक्सीजन इस तरफ जुड़े हुए हैं, तो ये बन गया समपक्ष। अब इसमें हमने इसको बदल दिया, ये स्थिति ऐसे कैसे है देखो, ये स्थिति बदल दी, यानी N H two C H two को नीचे ले आए और सी ओ को ऊपर ले गए, तो ये बन गया अब विपक्ष। समझ में आ गया? ठीक है ना। समान दाता परमाणु समान यानी 90 डिग्री पर हैं तो समपक्ष, और वो 180 डिग्री पर हैं तो विपक्ष। क्लियर? लास्ट जो प्रकार है इनका वो है एम ए बी सी डी प्रकार के संकुल। एम यानी कि इंद्रधनु परमाणु, ए बी सी डी यानी कि चार लिगेंड हैं, चारों ही अलग अलग प्रकार के हैं, तो उनमें समावयवता कैसे होगी? अभी सबसे पहले आप, आप कहोगे मैडम आपने तो कहा था कि समान लिगेंड होने जरूरी है, तो यहाँ समान लिगेंड है ही नहीं। तो यहाँ ऐसी स्थिति चार में भी एक ही आती है और छह में भी एक ही आती है, जब सा-, सारे के सारे संकुल अलग अलग प्रकार के हों। तो इनमें क्या होता है, किन्हीं दो सम-, समूहों को हम आपस में सिस या ट्रांस की पोजीशन में चेक करते हैं, ठीक है ना। और इनके तीन समावयवी हमें प्राप्त होते हैं बजाय दो के। देखो कौन कौन से, ये देखो पीटी के साथ पीवाई यानी कि पिरिडीन जुड़ा हुआ है, अमोनिया जुड़ी हुई है, NO2 यानी कि नाइट्रो ग्रुप जुड़ा हुआ है और Cl minus जुड़ा हुआ है, ठीक है ना। तो हमने क्या किया, पहले चारों को आपस में ऐसे जोड़ दिया, कहीं भी किसी को लगा सकते हैं सबसे पहले अपन। तो हमने क्या देखा है यहाँ, सबसे पहले पीटी और पीवाई, पीवाई और NO2 है ना, इनको अपन सिस के रूप में देख रहे हैं, है ना। मान लो एज्यूम कर सकते हैं कि नहीं दो को मत देख रहे हैं, इन दोनों को हम, मैंने या मेरे ही मान लो इन दोनों को सिस के रूप में देखा है, नब्बे डिग्री पर है। तो मैंने क्या किया, इन दोनों की पोजीशन चेंज कर दी। इन दोनों की पोजीशन चेंज करते ही अब ये दोनों ट्रांसफर आ गए। आपेक्षिक स्थिति देखिए सब बदल जानी चाहिए, बस इतना ही देखना है हमें, ठीक है ना। ठीक है, ओके। अब हमने क्या माना कि मैंने इसमें या इसमें देखो पी वाई और सी एल को भी सिस पर मान लिया। अब इन दोनों में तो सिस पे थे, ट्रांस पे कैसे जाएं, तो इनकी स्थिति बदल दी, इनकी स्थिति बदली तो अब ये भी ट्रांस पर पहुंच गए। और इनके ट्रांस पर पहुंचने से देखो ये दोनों यहाँ सिस थे, ये भी दोनों सिस थे, लेकिन अब ये भी ट्रांस पर पहुंच गए। देखिए तीनों समावयवी में आपस में आपेक्षिक स्थिति भिन्न भिन्न है। बस आपको दो इंटरचेंज करने बच्चों, कोई भी चार समूह हैं जो इनको कहीं भी लगा दो पहले आप, फिर पहले एक इंटरचेंज तो इस तरीके से कर दो, इनको अदला बदली कर दी, दूसरे इंटरचेंज में इन दोनों को आपस में बदलाव कर ली। देखो इन दोनों को अदला बदली की तो ये स्थिति आ गई, इन दोनों की अदला बदली की तो ये स्थिति आ गई, और बन गए तीन समावयवी, ठीक है ना। इस तरीके से ये हो गई ज्यामिति समावयवता समन्वय संख्या चार वाले संकुलों में। ओके, अब हम पढ़ेंगे समन्वय संख्या छह वाले संकुलों में ज्यामिति समावयवता। जिन संकुलों में समन्वय संख्या छह होती है उनकी ज्यामिति होती है अष्टफलकीय, ठीक है, क्योंकि उनमें संकरण होता है D to S P three या S P three D two, ठीक है ना। संकरण को भी अब आगे बंधन देखेंगे जब समझ लेंगे। अभी ये समझते हैं कि समन्वय संख्या छह वाले जितने भी संकुल होंगे उनकी आकृति हमेशा कैसी होगी, अष्टफलकीय। अष्टफलकीय आकृति में क्या होता है, चार बंध, ये चार बंध तो होते हैं आपस में एक तल में, एक स्क्वायर में, वर्ग के समतल में, और ये ऊपर और नीचे वाले जो है ये एक ऊपर होता है और एक नीचे होता है, इस तरीके से आर पार, ठीक है ना। तो यहाँ, यहाँ इनकी बंधों की स्थिति को आप समझ लें कि यहाँ ये जो वर्ग के तल में है, समतल में है, इनके बीच में तो नब्बे डिग्री के कोण है ही आपस में, ठीक है। लेकिन ये जो आपस में ऊपर नीचे है, इनके बीच में आपस में एक सौ अस्सी डिग्री का कोण है। लेकिन एक का दो के साथ, या एक का तीन के साथ, या एक का पांच के साथ, या एक का छह के साथ नब्बे डिग्री का कोण है, ठीक है, समझ लेना। ये तो आप नब्बे डिग्री का समझ ले तो, लेकिन जनरली गलती होती है इस वाले को बच्चे एक सौ बीस डिग्री मान लेते हैं, लेकिन एक सौ बीस डिग्री नहीं है, ये भी नब्बे डिग्री का ही कोण है। ऐसे ही चार का तीन के साथ, चार का दो के साथ, चार का पांच के साथ और चार का छह के साथ, सभी नब्बे डिग्री के कोण हैं। केवल एक सौ अस्सी डिग्री के कोण है जो विपरीत हैं। एक चार एक सौ अस्सी डिग्री पर है, दो पांच एक सौ अस्सी डिग्री पर है और तीन छह एक सौ अस्सी डिग्री पर है। केवल यही एक सौ अस्सी डिग्री है, बाकी सभी कोण इसमें नब्बे डिग्री के हैं, ठीक है ना। तो सबसे पहले एग्जाम्पल देखते हैं हम M A four B two प्रकार के संकुल। ए फोर मतलब चार लिगेंड तो समान ए हैं और दो लिगेंड दूसरे प्रकार के हैं, ठीक है। कोई भी एग्जाम्पल ले सकते हैं हम इसमें। देखिए जैसे मैंने एग्जाम्पल लिया Z N C L four H two O whole twice minus two, ठीक है, यानी जिंक प्लस टू के साथ चार तो क्लोरो लिगेंड हैं और दो एक्वा लिगेंड हैं, ठीक है। क्या नाम हो गया इसका? Di aqua tetrachloro zincate second ion. Eight लगा दिया बच्चों क्योंकि ऋणात्मक एंटिटी थी ना। अब देखो यहाँ हमें समपक्ष और विपक्ष किसके सापेक्ष देखना है? जो कम हो, समान लिगेंड तो हो लेकिन जो कम हो। यहाँ पर चार लिगेंड तो Cl है, दो लिगेंड H2 है, तो हम H2O के सापेक्ष सिस और ट्रांस देखेंगे, ठीक है, Cl के सापेक्ष नहीं देखेंगे। तो यहाँ देखो मैंने दोनों H2O को ऐसे लगा दिया, नब्बे डिग्री पर है आपस में, बाकी चार जगह Cl आ गया तो ये कहलाएगा समपक्ष, ठीक है ना। अब हमने क्या किया, H2O को ऊपर और नीचे लगा दिया, बाकी सारे Cl यहाँ गए तो ये बन गया विपक्ष, ठीक है ना। H2 नब्बे डिग्री पर है तो समपक्ष बन गया, H2 eighty degree, one eighty degree पर आ गए तो ये विपक्ष बन गया। और भी एग्जाम्पल बना सकते हो, जैसे मैंने लिखा F E N S three का होल फोर और बना दिया मैंने सी एन का होल ट्वाइस। अब अगर इसकी हमने ऑक्सीकरण अवस्था प्लस टू ली है तो इस पर कोई आवेश नहीं आएगा, और इस पर हमने ऑक्सीकरण अवस्था प्लस थ्री मानी है तो इस पर हम प्लस वन आवेश लगा देंगे। क्लियर? देखिए एक और एग्जाम्पल, कोबाल्ट के साथ चार अमोनिया और दो क्लोरीन, इसका नाम क्या होगा? Tetra ammine dichloro cobalt third ion. ये पॉजिटिव एंटिटी है तो कोबाल्टेट नहीं लिखेंगे। अब यहाँ देखें कोबाल्ट के साथ दो क्लोरीन के सापेक्ष देखना है हमें, दोनों क्लोरीन कहाँ है? नब्बे डिग्री पर, बाकी चार अमोनिया है तो ये बन गया समपक्ष। दोनों क्लोरीन को हमने ऊपर नीचे लगा दिया तो ये बन गया विपक्ष। क्लियर हो गया बच्चों? M A four B two प्रकार के संकुल, इसमें चार लिगेंड एक समान के और दो लिगेंड दूसरे प्रकार के होते हैं।
अब देखते हैं हम ए थ्री बी थ्री प्रकार के संकुल, यानी तीन लिगेंड समान और दूसरे तीन लिगेंड भी समान। एक ही धातु से दो प्रकार के लिगेंड जुड़े हुए हैं, दोनों की संख्या तीन तीन है, ठीक है ना। अब यहाँ देखो सिस और ट्रांस नहीं होते, यहाँ सिस और ट्रांस को हम कुछ और नाम देते हैं। यहाँ देखो हमने क्या किया, इस एफ ई से तीनों बी आर एक तरफ जोड़ दिए और तीनों अमोनिया दूसरी तरफ जोड़ दिए, ठीक है ना। यहाँ देखो इसको अगर हम देखें तो एक फलक इस तरीके से बन गया, इसमें ये वाला फलक है ना, ये हाफ पार्ट अलग बन गया और दूसरा हाफ पार्ट ये जो है ये एक अलग हिस्सा हो गया, ठीक है ना। तो यानी कि ये जो अणु है समान रूप से दो भागों में बट रहा है, तो हम समान रूप से जो दो भागों में बट रहा है और सारे के सारे अमोनिया एक ही पक्ष में है और सारे के सारे ब्रोमाइड एक ही पक्ष में है, तो इसको हम क्या कहेंगे, समपक्ष। इस समपक्ष को यहाँ पर एक दूसरा नाम देते हैं हम फलकीय, यानी कि फेशियल, और फेशियल की वजह से इसको हम फेस समावयवी भी कहते हैं, फेस कहते हैं इसको केवल। फलकीय को इंग्लिश में फेशियल कहा जाता है। तो फेस समावयवी कब, जब तीनों एक लिगेंड एक प्रकार के, तीनों दूसरे लिगेंड एक तरफ हो गए हैं, ठीक है ना। इनके बीच में सब में देखो, सब में नब्बे डिग्री कोण है आपस में, इन तीनों के बीच में भी नब्बे डिग्री है और इन तीनों के बीच में भी नब्बे डिग्री है, ठीक है ना। अब इनमें से किन्हीं भी दो की स्थिति बदल दें अपन, किन्हीं भी दो की, इन दो की बदल दें, चाहे इन दो की बदल दें, चाहे इन दो की बदल दें, एक किन्हीं भी दो की स्थिति बदलते ही क्या होगा, मान लीजिए देखिए जैसे इन दो की बदल दी मैंने, इन दो की बदली स्थिति, तो ये बी बी आर तो यहाँ आ गया, ये और ये अमोनिया यहाँ आ गया। ये आते ही देखो क्या हुआ, यहाँ इन अमोनिया के बीच में वन एटी डिग्री का कोण भी आ गया, यहाँ इन दोनों ब्रोमीन के बीच में भी वन डिग्री वन एटी डिग्री का कोण आ गया, तो ये बन गया अब विपक्ष। विपक्ष को हम मेरियो मेरियोडेनल भी कहते हैं, यानी कि रेखांशक, तो इसको मर समावयवी भी कहते हैं, ठीक है ना। और कोई एग्जाम्पल देखो, एक और एग्जाम्पल, सी ओ कोबाल्ट के साथ तीन सी एल और तीन ही अमोनिया जुड़े हुए हैं। क्लियर। तीसरे प्रकार के संकुल हैं M A A two B two या M A A two B C प्रकार के संकुल। देखो बच्चों, ये मैंने ब्रैकेट में ए ए लिखा है, इसका मतलब ये कैसा लिगेंड है, द्विदंतुक लिगेंड। दोनों ए ए लिखे यानी कि द्विदंतुक लिगेंड कौन से हैं, जिनमें दोनों दाता परमाणु समान है, ठीक है ना। बाकी जो दो लिगेंड है वो दो समान भी हो सकते हैं और असमान भी हो सकते हैं, ठीक है ना। अब देखो यहाँ अपन देखते हैं सी आर के साथ E N two O H, दो इथाइलिन डाइएमीन जोड़ दी और दो हाइड्रोक्सो आयन जोड़ दिए। तो देखो यहाँ से चाहे ई एन की पोजीशंस को देख लो, चाहे ओ एच की पोजीशंस को देख लो, ये दोनों आपस में नब्बे डिग्री पर हैं, ये भी दोनों आपस में नब्बे डिग्री पर हैं, तो ये बन गया समपक्ष। और इनको हमने आपेक्षिक स्थिति बदल दी तो दोनों ओ एच आपस में विपरीत दिशा में चले गए और दोनों ई एन भी आपस में विपरीत दिशा में चले गए, तो ये बन गया विपक्ष। क्लियर बच्चों, ठीक है ना। तो ये मुख्य तो तीन है। अब चौथा एग्जाम्पल जो है अपना वो है कि M A B C D E F प्रकार के, जैसे हमने चतुर चार समन्वय संख्या वाले यौगिकों में पढ़ा था M A B C D, तो उनमें समान समावयव की संख्या कितनी थी, तीन। यहाँ पर छह लिगेंड हैं, छह लिगेंड अलग अलग प्रकार के हैं, तो इनके कुल समावयवों की संख्या बनेगी पंद्रह।
ठीक है बच्चों, अब देखो अपन दो क्वेश्चन देखते हैं, इसके आपको समझ में आया कि नहीं आया। P T N S three whole twice C L two के कुल ज्यामितीय समावयवियों की संख्या क्या होगी? ठीक है ना, क्या होगी? दो, सिस और trans. M A two B two प्रकार का संकुल है। देखो दोनों क्लोरीन एक तरफ लगा दिए, दोनों अमोनिया एक तरफ लगा दिए, तो ये बन गया पक्ष और ये बन गया विपक्ष। पक्ष मतलब समपक्ष, ठीक है ना। दूसरे example N I C L two O X two minus four, क्या नाम होगा इसका? वेरी गुड, ठीक है, डाई क्लोरिडो डाई ऑक्सिलेटो निकलेट सेकेंड आयन। इसकी ज्यामिति समावयव बनानी है। ये अभी अभी जो एग्जाम्पल पढ़ा था उस प्रकार का है, M A A two B two, है ना। दो द्विदंतुक लिगेंड, दोनों के दाता परमाणु समान है, ऑक्सलेट में दाता परमाणु ओ होते हैं और यहाँ क्लोरीन। तो बिल्कुल जैसे अभी ई एन का बनाया था हमने कि दोनों ऑक्सलेट आयंस साथ में और दोनों क्लोरीन आपस में नब्बे डिग्री पर हैं, तो ये बन गया सिस, और दोनों ऑक्सलेट को विप-, आप विपरीत दिशा में बना दिए तो दोनों क्लोरीन भी विपरीत आ गए, तो ये बन गया ट्रांस। ठीक है बच्चों, इस तरीके से ये ज्यामिति समावयवता कंप्लीट हो गई और मुझे समझ ऐसा लग रहा है कि आपको ये ज्यामिति समावयवता अच्छी तरह समझ में आ गई होगी। Thank you.